नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आपके एक वोट से हो सकता है बहुत कुछ। नमो नौ मतदाता सम्मेलन में पीएम मोदी ने युवाओं से किया संवाद। राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर भारतीय जनता युवा मोर्चा की ओर से आयोजित देशव्यापी नमो मतदाता सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश भर के युवाओं से सीधा कार्यक्रम में जुड़े। धनबाद में कई जगहों पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन को सीधा प्रसारण भी किया गया। शहर के केके पॉलिटेक्निक परिसर में बड़ा एलईडी स्क्रीन लगाया गया था। प्रधानमंत्री के संबोधन को यहां पर काफ़ी संख्या में नए मतदाता और युवाओं ने सुना। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत युवाओं का देश है, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा युवा भारत में है। उन्होंने कहा, पहले न्यूज आती थी कि देश में घोटाला हो रहा है, लेकिन अब विकास की बातें होती है। भारत जल्द सात ट्रिलियन के आर्थिक विकास दर को पार कर जाएगा। इस दौरान केके पॉलिटेक्निक के छात्र और नए मतदाता ने भी प्रधानमंत्री को उत्साह से सुना। झारखंड से पीएम मोदी के खास मेहमान पहुंचे दिल्ली। गणतंत्र दिवस परेड में पहली पंक्ति में बैठने का मिलेगा मौका। गणतंत्र दिवस पर देश की राजधानी दिल्ली में होने वाले परेड में झारखंड के सात परिवार शामिल होंगे। इसमें दुमका जिला के जरमुंडी प्रखंड अंतर्गत पेटसार गांव के पांच परिवारों के दस सदस्यों को गणतंत्र दिवस में विशिष्ट अतिथि के रूप में सम्मिलित होने का आमंत्रण भारत सरकार ने भेजा है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना में पहले रजिस्ट्रेशन होने से इन पांच परिवारों का चयन हुआ है। इसमें आवेदन के साथ पत्नी एवं पति को साथ लाने का निर्देश सरकार से मिला था। पूरे झारखंड से कुल सात परिवारों का चयन हुआ है। इसमें जरमुंडी के पेटसार से पांच परिवार, देवघर से एक परिवार एवं सरायकेला खरसावां से एक परिवार शामिल है। झारखंड पुलिस की बहादुरी को सलाम। गणतंत्र दिवस पर पचपन पुलिस अफसरों जवानों को मिलेगा मेडल। गणतंत्र दिवस के मौके पर मोराबादी मैदान में प्रस्तावित मुख्य समारोह में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन झंडारोहण करेंगे। इस मौके पर राज्यपाल के हाथों राज्य के पचपन अधिकारी व जवान पदकों से अलंकृत होंगे। ये पदक उन्हें विभिन्न मौकों पर राष्ट्रपति व केंद्रीय गृह मंत्रालय से जारी हुए थे। झारखंड पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी को ऐसे पदाधिकारियों जवानों की सूची जारी करते हुए ससमय रांची पहुंचने और रांची के एसएसपी को रिपोर्ट करने का निर्देश जारी किया है। जिन श्रेणियों में पदक दिए जाने हैं उनमें विशिष्ट सेवा के लिए दो पदाधिकारियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक, तेईस को सराहनीय सेवा के लिए पुलिस पदक और तेईस को वीरता के लिए पुलिस पदक और पांच अधिकारियों जवानों को असाधारण आसूचना कुशलता पदक व दो पदाधिकारियों को अनुसंधान में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री पदक दिया जाना है।
जेपीएससी अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर, उम्र सीमा में मिलेगी अब सात वर्ष की छूट। राज्य कैबिनेट ने बुधवार को कई लोकलुभावन फैसलों पर मुहर लगाई है। राज्य सरकार ने ग्यारहवीं जेपीएससी परीक्षा के लिए न्यूनतम एवं अधिकतम उम्र सीमा में सात वर्षों की छूट दी है। अधिकतम उम्र की गणना एक अगस्त 2017 की तिथि से की जाएगी, जबकि न्यूनतम उम्र की गणना एक अगस्त 2014 की तिथि से होगी। इस प्रकार सभी को कम से कम सात वर्षों की छूट अवश्य मिलेगी। लेकिन अब जेपीएससी परीक्षा में बैठने के लिए इन नियमों का पालन भी करना जरूरी होगा, जिसमें एक से अधिक शादी करने वाले अभ्यर्थी नहीं दे सकते हैं परीक्षा, और एसटी एससी महिला को बत्तीस फीसद अंक लाना अनिवार्य होगा और अत्यंत पिछड़ा वर्ग को चौंतीस फीसद अंक लाना जरूरी होगा, जबकि लुप्त प्राय जनजाति को तीस फीसद अंक लाना अनिवार्य होगा और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को चालीस फीसद अंक लाना अनिवार्य होगा। Jharkhand की बेटी पर बनी film to kill a tiger Oscar के लिए नामित। भारत की अकेली बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म में टू किल ए टाइगर को ऑस्कर के लिए नामित किया गया है। इस श्रेणी में कुल पाँच फिल्में नामित की गई है, जिनमें यह अकेली भारतीय फिल्म है। बता दें कि मंगलवार को छियानवेवें ऑस्कर नॉमिनेशन में इसकी घोषणा की गई। इस डॉक्यूमेंट्री का संबंध रांची के बेड़ों से है। जिन चार फिल्मों से इसकी मुकाबला है उनमें Bobi Wine, the people's president, the eternal memory, four daughters और ट्वेंटी डेज इन मारियोपोल शामिल है। ईडी के नवे समन पर हेमंत सोरेन का आया जवाब, 31 जनवरी तक ईडी के रिएक्शन की है अब बारी। जमीन घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी के नौवें समन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपना जवाब दे दिया है। सीएम ने व्यस्तता का हवाला देते हुए ईडी को पत्र लिखकर कहा है कि 31 मार्च तक उनके पास समय नहीं है, इसलिए वह पूछताछ के लिए उपलब्ध नहीं हो सकते हैं। Jharkhand के पर्यटन मंत्री हफीजुल अंसारी को बड़ी राहत, 10 साल पुराने मामले में हुए बरी। 10 साल पुराने मारपीट के मामले में गुरुवार को राज्य के पर्यटन मंत्री हफीजुल अंसारी समेत आठ आरोपित एसडीजेएम जितेंद्र राम की अदालत में पेश हुए। अदालत ने समझौता के आधार पर सभी को बरी कर दिया। मंत्री के अधिवक्ता अखलाख उर्फ पप्पू खान ने बताया कि मधुपुर की शांति देवी नामक महिला ने 24 नवंबर को मंत्री पर मारपीट करने, घर खाली करने का प्रयास और रंगदारी मांगने का मामला दर्ज कराया था। चुनाव से पहले राज्य कर्मियों पर हेमंत सरकार मेहरबान, अब बिना जमीन बंधक रखे मिलेगा 60 लाख तक का होम लोन। Jharkhand में हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली राज्य सरकार ने राज्य कर्मियों के हित में एक बड़ा कदम उठाया है। अब सभी सरकारी कर्मियों के लिए होम लोन के नियमों में छूट दी गई है। अब 60 लाख तक का ऋण उन्हें बिना किसी जमीन को बंधक रखे मिल सकता है। यह व्यवस्था सभी वर्ग के कर्मियों के लिए लागू होगी। बुधवार को कैबिनेट बैठक के दौरान यह निर्णय लिया गया है।
Jharkhand में सर्दी का सितम, दिन में खिलेगी धूप, रात में बढ़ेगी कनकनी। Jharkhand में इस बार सर्दी का मौसम लंबा खींच रहा है। जनवरी के अब कुछ ही दिन शेष बचे हैं, इसके बावजूद राजधानी समेत राज्य में कड़ाके की सर्दी है, जबकि पिछले वर्ष इस समय सर्दी का मौसम नरम पड़ने लगा था। न्यूनतम तापमान 11 से 12 डिग्री पर आ चुके थे, लेकिन इस बार न्यूनतम तापमान 7 से 8 डिग्री के करीब बना हुआ है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले चार दिनों में राजधानी समेत राज्य के अन्य जिलों का तापमान 7 से 8 डिग्री और राज्य के उत्तरी हिस्सों में इससे कम न्यूनतम तापमान रहने का अनुमान है। बारिश होने और नमी की वजह से इस बार कुहासा भी ज़्यादा पड़ रहा है। मिशन 2024 का आगाज, बीजेपी चलाएगी गांव-गांव चलो अभियान। भारतीय जनता पार्टी ने Jharkhand में लोकसभा चुनाव अभियान का आगाज कर दिया है। इसी कड़ी में पार्टी ने राज्य की सभी 14 लोकसभा सीटों के लिए प्रभारी संयोजक और सह संयोजक नियुक्त कर दिए हैं। एक नेता ने गुरुवार को इसकी जानकारी दी। नेता ने बताया कि पार्टी ने सभी 14 लोकसभा सीटों पर जीत सुनिश्चित करने के लिए 4 से 11 फरवरी तक गांव चलो अभियान भी शुरू करने का फैसला किया है। बुधवार को अभियान को लेकर आयोजित वर्कशॉप के दौरान Jharkhand भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कार्यकर्ताओं से हर गांव में जाने और ग्रामीणों को एक मजबूत, आत्मनिर्भर और विकसित भारत बनाने के लिए आमंत्रित करने को कहा। पद्मश्री अवार्ड का ऐलान, इन अनसंग हीरोज को मिलेगा सम्मान। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कारों का ऐलान केंद्र सरकार की तरफ से किया गया। साल 2024 के लिए पाँच हस्तियों को पद्म विभूषण, सत्रह को पद्म भूषण और 110 को पद्मश्री सम्मान दिए जाने का ऐलान किया गया है। पूर्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू और अभिनेता चिरंजीवी को पद्म विभूषण पुरस्कार देने का ऐलान किया गया है। इसके अलावा पूर्व मंत्री राम नाईक और फिल्म अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को पद्म भूषण दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुरस्कार पाने वाले सभी लोगों को बधाई दी है। भारत को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा अमृतकाल। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर देश के नाम राष्ट्रपति का संदेश। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर राष्ट्र को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने देशवासियों को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि कल के दिन संविधान का उत्सव मनाया जाएगा। राष्ट्रपति ने कहा कि संविधान की प्रस्तावना हम भारत के लोग से शुरू होती है। ये शब्द हमारे संविधान के मूल भाव को रेखांकित करते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गणतंत्र दिवस पर राष्ट्र को संबोधित करते हुए कहा कि देश के वैज्ञानिक, प्रौद्योगिकी विशेषज्ञ पहले से कहीं अधिक ऊंचे लक्ष्य हासिल कर रहे हैं। राष्ट्रपति ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम एक क्रांतिकारी पहल बताया। उन्होंने कहा कि मुझे विश्वास है कि नारी शक्ति वंदन अधिनियम महिला सशक्तिकरण के लिए एक क्रांतिकारी पहल साबित होगा। यह हमारे शासन की प्रक्रियाओं को बेहतर बनाने में काफ़ी मदद करेगा।
जैक दसवीं व बारहवीं बोर्ड परीक्षा के एडमिट कार्ड जारी। Jharkhand बोर्ड परीक्षा में शामिल होने जा रहे अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी खबर है। Jharkhand अकादमिक परिषद ने दसवीं व बारहवीं कक्षा के लिए बोर्ड परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है, जिसके बाद छात्रों के प्रवेश पत्र आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर उपलब्ध करा दिए गए हैं। बोर्ड से संबंधित स्कूल वेबसाइट पर जाकर छात्रों के एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि छात्रों को एडमिट कार्ड उनके स्कूल से ही प्राप्त करने होंगे।